आपने ऑलरेडी रायता फैला दिया है, इतना बड़ा रायता फैलाया है कि मुझे ना सचमुच बहुत टाइम लगेगा इस Portfolio को करेक्ट करके आपको भेजने में। लेकिन आपने भाई साहब क्या करते हो यार, मुझे संतावन लाख की वैल्यू आज 80 लाख होती, लेकिन बस आपने जो किया ऐसा हो गया। तो प्लीज ध्यान रखिएगा, ऐसा mutual fund लॉन्ग टर्म का गोल है। और मुझे एक चीज समझ में नहीं आती कि जब Portfolio बनाने का होता है तो लोग तब नहीं क्वेश्चन पूछते, जब बहुत बड़ा पहाड़ तैयार कर लेते हैं ना तब क्वेश्चन आता है कि सर ये कर दिया है और ये करने के बाद अब क्या करूं। भाई साहब आपने पूरा कमाल कर दिया, मतलब ऐसा कमाल किया है कि ये वैल्यू, मतलब आज लोग ना सचमुच इतना पैसा इन्वेस्ट करना ना लोगों का सपना रहता है। सच बताऊं, आप लोग इतने दिन से mutual fund वीडियो फॉलो कर रहे हो, बहुत कम Portfolio अपन देखते हैं, लेकिन इन भाई साहब ने नाम नहीं लूंगा, लेकिन इनका Portfolio का मेरे पास रिवीजन आया है कि सर इसको करेक्ट कर दो। सर आपने ऑलरेडी रायता फैला दिया है, इतना बड़ा रायता फैलाया है कि मुझे ना सचमुच बहुत टाइम लगेगा इस Portfolio को करेक्ट करके आपको भेजने में। लेकिन आपने जो किया है इसके लिए मैं बाकी ऑडियंस को बताना चाहूंगा कुछ चीजें, सो that वो लाइफ में गलती ना करें। भाई साहब ने पिछले 3 सालों में 37 लाख इन्वेस्ट किया, उसकी करंट वैल्यू संतावन लाख है। लमसम किया है, SIP, मुझे ही लगता है SIP कर रहे होंगे, व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज किया उन्होंने। तो ये लगातार 37 लाख इन्वेस्ट करके संतावन लाख वैल्यू बनाया है। ये जो गलती उन्होंने किया है ना, सच बताऊं, थोड़ा सा मैं इनका Portfolio देखा, अगर ये गलती ना किए होते सर कम से कम 80 लाख बनाते, और मुझे लग रहा है 80 लाख क्रॉस हो जाता है इनका। लेकिन उन्होंने क्या गलती कर दी आज की वीडियो में देखेंगे। इसीलिए सबसे पहले सबका स्वागत करता हूं आज की वीडियो में। चैनल पहली बार सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन में क्लिक कर देना सो दैट वीडियो सबसे पहले आपको मिले। देखो सबसे इंपॉर्टेंट है, आप लोग जब इन्वेस्ट करते हो Portfolio तो हमेशा मेरे पास रिवीजन के लिए भेजते हो, लेकिन थोड़ा सा मैं एक ट्रेलर दिखाना चाहूंगा इनका। ये आप देख रहे हो उनका ट्रेलर, आप बोलोगे सर ये क्या मतलब इतना इतना ज्यादा रायता ऐसा क्या है? ये कुछ नहीं है सर, इन्होंने टोटल कम से कम 68 म्यूचुअल फंड्स लिया है। सोचो 68, 68 mutual fund के साथ खेल रहे हैं। अब आपको बताने वाला हूं कि ऐसे कौन से mutual fund ले लिया जो नहीं लेना चाहिए था, और ऐसा कौन सा कॉम्बिनेशन ले लिया जो नहीं लेना चाहिए था। बहुत आप ICICI Prudential mid cap fund 446 डाला है, 9 लाख इक्यासी वैल्यू है। चलो ये तो शानदार है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल फंड अच्छा है, एसबीआई, एचडीएफसी, आईसीआईसीआई तीनों बहुत ही बेहतरीन बैंक हैं, इसमें इन्वेस्ट करना अच्छा होता है। आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल में किया, 446 की वैल्यू 981 है, मिड कैप में किया है। तो जो लोग ये सोचते हैं कि भाई साहब मिड कैप स्मॉल कैप में बबल आएगा तो साहब आप पैसे लेते रह जाओगे, आपके पास पैसे पड़े रहेंगे, लोग यहां पैसे बना लेंगे, ठीक है। ये कुछ देखो इन्होंने जो इन्वेस्ट किया, कुछ अच्छी बातें भी बताऊंगा, ऐसे नहीं कि सारा चीज खराब किया, कुछ अच्छा भी किया, ठीक है ना।
Quant small cap invest किया, बहुत देखो 2.89, दो लाख नवासी हजार डाला, वैल्यू हो रही है चार लाख दो हजार। पिछले तीन सालों की कहानी। व्हाट्सएप चैट सामने है, मैंने उनसे पूछा कि सर कितने सालों से इन्वेस्ट कर रहे हो, बोला संदीप भाई अभी दो तीन साल हुए हैं। ठीक है, Baroda BNP Paribas mid cap, ये इन्होंने बिल्कुल नया फंड लिया है 3.45, दो तेईस वैल्यू डाला है, तीन लाख पैंतालीस हजार वैल्यू है, तो आप समझ सकते हो कि चार पांच छह सात आठ तो यही वैल्यू हो गई। अब ये इन्होंने वैल्यू जो किया है ये लमसम किया, लेकिन इसके अलावा देखो fund, Bank of Baroda small cap, Quant infrastructure, DSP Nifty, Canara Robeco, SBI dividend, ये क्या Invesco India liquid fund, Kotak flexi, SBI balance, Motilal Oswal, Baroda BNP, Invesco India, Invesco India liquid fund, Invesco India small cap, Edelweiss small cap, यहां इन्होंने इन्वेस्ट किया, बैंक ऑफ इंडिया इन्वेस्ट किया, क्वांट इंफ्रास्ट्रक्चर। मुझे लगता है सर आपने तो कुछ छोड़ा ही नहीं है, सारे mutual fund ले लिया, लेकिन कुछ गलती कर गए हो, ये बहुत भारी गलती हो गई है। अगर ये शुरू में किसी से पूछते आप ना, जहां तक मुझे लग रहा है इनका आ, ये जो उन्होंने पिक भेजा है ना, वो देखते हुए लग रहा है कि हंड्रेड परसेंट ये ना या तो बैंक से करवाया है या किसी एडवाइजर से करवाया है, क्योंकि उसमें दिख रहा है रेगुलर फंड्स, ऐसा दिख रहा है। अब देखो इन्होंने जो गलती किया, एग्जांपल और आपको बताना चाहूंगा, ये तो चलो फंड्स उन्होंने लिया है, अभी मैं इनका ना रिव्यू करके मुझे सचमुच टाइम लगेगा ये छांटना कि भाई साहब कितना प्रोफेशन में, ऐसा तो नहीं कि मोर देन 80% 70% ओवरलैपिंग कर दिया हो, ये भी देखना पड़ेगा। अब इनकी कहानी देखो सर, इन्होंने ना क्वांट mutual fund में इंफ्रास्ट्रक्चर भी ले लिया, पीएसयू भी ले लिया, मिड कैप पे ले लिया, स्मॉल कैप पे ले लिया, मोमेंटम पे ले लिया, फ्लेक्सी कैप पे ले लिया, मैन्युफैक्चरिंग टोटल ब्लेंडर कर दिया सर आपने, सच बता रहा हूं। इसके जगह पे कुछ अच्छे फंड्स आप लेते, कुछ ऐसे पीएसयू फंड्स लेते, कुछ डिफेंस फंड लेते, कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर वाले अच्छे फंड्स लेते जिसमें लिटरली गवर्नमेंट काम कर रही है, तो आपका Portfolio शानदार होता। और सर अड़सठ, 68 फंड्स उन्होंने इन्वेस्ट किया है, 68, ये 68 का सर ना मैक्सिमम आपका 12 हो जाएगा, मैं सच बताऊं। और 12 में आपके बहुत सारे अनवांटेड mutual फंड्स हैं जिनको ना हटाना पड़ेगा। तो ये चीज देखो, ये केवल उन्होंने क्वांट का नहीं किया है, इन्होंने इन्वेस्को का भी किया है, और इन्वेस्को के साथ साथ इन्होंने निपॉन का भी किया है। निपॉन का इंडेक्स फंड, निपॉन का स्मॉल कैप, निपॉन का मिड कैप, निपॉन का multi cap, large cap, flexi cap, सब घुसा दिया। भाई साहब क्या करते हो यार, मैं तो सचमुच बता रहा हूं कि जब लोग कमेंट करते हैं ना, अरे सर आप ना रिपीट वीडियो डालते हो, मुझे नहीं समझ में आता कि यार इतने सारी वीडियो, और कभी-कभी मैं सचमुच टॉपिक रिपीट करता हूं क्योंकि मुझे मालूम है हर दिन 15 से 20 हजार नए लोग आते हैं चैनल पे। तो मकसद क्लियर रहता है कि मेरा मकसद ये नहीं कि भाई साहब जो लोग ऑलरेडी सीख गए उनको सिखाना, मकसद ये है कि जो लोग नए हैं जिनको नहीं आता, कितने छोटे-छोटे शहर से लोग ज्वाइन करते हैं, मेरे पास फोन आता है, बोलते हैं सर वन टाइम और लमसम में क्या डिफरेंस है? बोलते हैं सर mutual fund SIP में क्या डिफरेंस है? ऐसे ऐसे क्वेश्चन आते हैं। अब सोचो, ऐसे क्वेश्चन आने के बाद मेरा खुद मन होता है, सच बताओ मेरा खुद मन होता है कि मैं इसके बाद स्टॉक में जाऊं, स्टॉक के बाद इंट्राडे आपको सिखाऊं, बैंक निफ्टी सिखाऊं, सब मन होता है। लेकिन क्या होता है कि जब मैक्सिमम प्रोफेशन के लोग आते हैं ना चैनल पे, उनको बेसिक नहीं पता होता, तो लगता है कि इस वीडियो से जितने लोग का उद्धार हो सके। और ये वीडियो देखने के बाद मुझे लगता है कि शायद बहुत लोग संभल जाएंगे। प्लीज ऐसी गलती मत करो आप लोग, मैं बिल्कुल हाथ जोड़ के कहता हूं, मत गलती करो, पैसे वेस्ट कर रहे हो अपने आप। आपने सारा घुसा दिया यार, इंफ्रास्ट्रक्चर को डाल दिया, पीएसयू में घुसा दिया इसी में, मोमेंटम में ठोक दिया इसी में, मैन्युफैक्चरिंग में ठोक दिया इसी में। इससे अच्छा एक पीएसयू फंड ले लेते हैं। पीएसयू फंड में सारे स्टॉक्स हैं जो आपको इंफ्रास्ट्रक्चर और मैन्युफैक्चरिंग मिलेंगे यार, तो आपको जरूरत ही नहीं पड़ती। मोटा मोटी आप प्रोपोर्शन में पैसे लगाए तो कैसे होगा, इसीलिए गलती मत करना। हालांकि इनका मैं रिवाइज करके इनको भेज दूंगा इनको, लेकिन मकसद आप लोग, क्योंकि आप लोग देखो इन्वेस्ट कर देते हो ना, तो इन्वेस्ट करने के बाद फिर मुझे फोन लगाते हो कि नहीं सर इतना इन्वेस्ट हो चुका है। भाई साहब मैं बाद में कुछ नहीं कर सकता। मोर देन 400 500 ऑलरेडी जितने भी लोगों के Portfolio है ना, सच बता रहा हूं भाई साहब, पूरा पूरा अटका हुआ मेरे पास। मैं किसी का पॉइंट नहीं करता, मुझे पता नहीं क्यों बिलीव नहीं होता किसी पर, कौन कौन क्या बताएगा, कैसी ऑडियंस को क्या बताएगा। तो मैं खुद ही सबके Portfolio जितना होता है ना, कोशिश करता हूं कि डिजाइन करके आप लोग को देता रहूं, राइट। तो ये डिले हो रहा है। देखो यार, अगर आप ज्यादा डिले नहीं झेल पाओगे तो मुझे अनफॉर्चुनेटली फिर पेड करना पड़ेगा, और उस पेड करोगे तो फिर आप लोग बोलोगे कि सर आपने पेड कर दिया, क्योंकि इतने लोग आते हैं। इसीलिए मैं आपसे कहता हूं जब भी Portfolio भेजते हो थोड़ा सा पेशेंस रखो, धैर्य भी रखो, सबको प्रॉपर तरीके से करता। और लेने से पहले कौन सी बातों को ध्यान रखना चाहिए, प्लीज ध्यान रखना, और प्लीज ध्यान से वीडियो में देखा। मैं एक रिक्वेस्ट करता हूं, वीडियो मत देखना, मत देखो आप लोग बिल्कुल शुरू से, लेकिन जब देखो पूरा देखो। सच बता रहा हूं, अधूरा ज्ञान सचमुच व्यक्ति को परेशान करता है यार। तो पूरा देखो, पूरा देखोगे तो मेरा मकसद क्लियर होगा कि समझ चुके हो। मैं हमेशा कहता हूं भाई साहब, स्मॉल कैप ले रहे हो आप अपने रिस्क प्रोफाइल पे लो। किसी को मैं कहता हूं थर्टी परसेंट स्मॉल कैप लेना चाहिए, ट्वेंटी परसेंट लेना चाहिए। मेरा बोलोगे मैं फोर्टी परसेंट लेता हूं। मैं ये नहीं बोलता आप लोग फॉलो करो मेरी बात, हो सकता है आपका रिस्क प्रोफाइल अलग हो, मेरा रिस्क प्रोफाइल अलग है सर, मेरा टारगेट अलग है, मेरा पर मंथ का SIP का अमाउंट अलग है, हो सकता है आपका अलग होगा। तो मैं नहीं बोलता मेरा फॉलो करो, ट्वेंटी परसेंट स्मॉल कैप रखो, थर्टी रखो, फोर्टी रखो, आपकी मर्जी। लेकिन ऐसा तो नहीं है ना कि स्मॉल कैप नाइंटी परसेंट रख लो, मैं कभी नहीं बोलता। क्योंकि इसलिए नहीं बोलता क्योंकि मार्केट की जब वॉलेटिलिटी नेचर होती है ना, वॉलेटिलिटी नेचर मार्केट का, तब लोग क्या होते हैं, घबरा जाते हैं। उसी को मैं रिस्क कहता हूं। अगर आप मार्केट डाउन होता है, आप अपने आप को संभाल लेते हो ना, तब आप कर सकते हो इन्वेस्टमेंट। कहीं लिखा नहीं है कि स्मॉल कैप करोगे तो पूरा लॉस हो जाएगा।
कहीं नहीं होता ऐसा, सच बता रहा हूं। जो लोग ज्ञान पेलते हैं ना, सच बताऊं कि small cap mid cap bubble बनने वाला है, भाई मत करो इन्वेस्टमेंट तुम यार, लेकिन दूसरों को निगेटिव कमेंट मत दो यार कि भाई साहब मैं नहीं कर रहा हूं आप भी मत करो, है ना। यहां घर घर SIP मिशन के माध्यम से मैं लगा हूं कि लोगों को जितना हो सके फ्री में सर्विस हो जाए यार, कहीं जितना ये जितना नॉलेज जा, जा सके ना सब जगह जाए। सॉरी मैं थोड़ा हार्श हो रहा हूं क्योंकि लिटरली भाई इतना अमाउंट आपने इन्वेस्ट किया, क्या कचड़ा कर दिया यार। प्लीज आप समझो, थोड़ा सा दरख्वास्त है आपसे। अब सोचो, मैं आपको बताने वाला हूं कि क्या पोर्शन होना चाहिए स्मॉल। देखो चार पांच कैटेगरी के फंड है यार, और ज्यादा नहीं है। अगर आप इंफ्रास्ट्रक्चर वाले फंड लोगे तो उसमें बहुत सारा पीएसयू फंड में इंफ्रास्ट्रक्चर, आपका एनर्जी रिलेटेड फंड्स आ जाएगा, आपका रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी भी आ जाएगा उसमें, पीएसयू फंड में आ जाएगा, डिजिटल वाले फंड भी आ जाते हैं उसमें। आप कभी अंदर घुस के देखो कि फंड के अंदर स्टॉक कौन कौन से हैं। अब देखो मैं यही कहता हूं, स्मॉल कैप आप लो हमेशा 20 टू 30 परसेंट आपका जो भी रिस्क प्रोफाइल है सर। मिड कैप लो 40 परसेंट, थोड़ा सा ज्यादा रखो मिड कैप, मैं हमेशा कहता हूं 40 परसेंट आप मिड कैप रखो। फ्लेक्सी भी आप रख सकते हो, 30 परसेंट फ्लेक्सी भी रख सकते हो। थेमेटिक फंड में हमेशा कहता हूं अपने रिस्क प्रोफाइल पे 10 टू 20 परसेंट आप थेमेटिक फंड रखो। डिफेंस का ले सकते हो, आदित्य बिरला सन लाइफ में पूरा बहुत अच्छा है। रिसेंटली मैंने बहुत सारा बताया, डीएफपी डीएसपी इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में बताया, एसबीआई एसबीआई के मैंने बताया, टाटा डिजिटल इंडिया फंड के बारे में मैंने बताया, ये सारे फंड में आता है। लेकिन अगर आप ये सोचोगे कि सर मैंने ना क्वांट के इंफ्रा भी ले लिया, पीएसयू भी ले लिया, मिड वे स्मॉल मोमेंटम फ्लेक्सी सब ले लिया, कचरा कर दिया आपने सर, प्लीज मत करना ऐसा, बस रिक्वेस्ट है और मैं कुछ नहीं कहूंगा। बाकी देखो जब बना जब Portfolio बनाना होगा तो डेफिनेटली भेजा करो, तब टाइम लगता है और उसके अकॉर्डिंग अपन काम कर रहे हैं। लेकिन इतना बड़ा अमाउंट इन्वेस्ट करना, सर मैं आपको खासकर मैं आपका नाम नहीं लेना चाह रहा हूं, आई होप आप वीडियो देखोगे और वीडियो देखने के बाद आप क्लियर करोगे। तो my dear friends, बस आपकी यही राय, मैं आपको यही मैसेज देना चाहूंगा आज की वीडियो में। मुझे नहीं मालूम कि इतने व्यूज आने वाले हैं, मैं व्यू को तो मुझे फर्क ही नहीं पड़ता सचमुच, क्योंकि मैं ऐसे क्वेश्चन बनाता हूं तो ना व्यू नहीं मिलते मुझे, मुझे मालूम है, लेकिन तो भी मेरा फर्ज है आप लोग को कुछ भी करके बताना। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करना, ना पसंद आए तो मत लाइक करना, मुझे कोई टेंशन उस बात की नहीं है। बस आप इतना समझ लो कि सर ऐसे इन्वेस्ट अगर आप 37 किए होते प्रॉपर डाइवर्सिफिकेशन में, सचमुच संतावन लाख की वैल्यू आज 80 लाख होती, लेकिन बस आपने जो किया ऐसा हो गया। तो प्लीज ध्यान रखिएगा ऐसा mutual fund लॉन्ग टर्म का गोल है और इस ऐसे कंडीशन में अगर प्रॉपर फंड सिलेक्शन अच्छा रहेगा तो आज आपके पैसे बहुत अच्छा बनेंगे। आशा करता हूं कि आपको पसंद आएगी वीडियो। प्लीज अगर कुछ हार्श बोला होगा तो माफी चाहूंगा, लेकिन दिल से निकला था और मैं नहीं चाहता किसी का लॉन्ग टर्म में नुकसान ज्यादा हो, राइट। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, अपना अपना ध्यान रखिएगा, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।